Hello students, welcome to ATC Ajmer's YouTube channel. मैंने आपको एक वीडियो जारी कर कर ये इन्फॉर्मेशन पहले ही दे दी थी कि हम INDIA YEAR BOOK 2020 का एक सीरीज चलाएंगे। इस सीरीज में हम लोग आप सब के लिए CURRENT AFFAIRS और साथ ही साथ स्टैटिक जीके का, जो कि UPSC, स्टेट पीएससीज और अलग-अलग COMPETITIVE EXAMS के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, वही लेकर मैं आपके बीच आऊंगा। और मैं आज अपने इस पहले वीडियो में, जिस वीडियो में मैं आप सबके बीच अपनी शुरुआत करने जा रहा हूं INDIA YEAR BOOK की, मुझे उम्मीद है कि आप सब ने अभी तक INDIA YEAR BOOK का जो पीडीएफ है, यदि आपके पास हार्ड कॉपी नहीं होगी तो वो पीडीएफ डाउनलोड कर लिया होगा, तो आप उस पीडीएफ को भी एक डिवाइस पर साथ में खोलकर रखिएगा। अगर आपने पीडीएफ डाउनलोड नहीं करा है तो प्लीज हमारे टेलीग्राम चैनल पर वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। आप जाइए टेलीग्राम चैनल पे, वहां पर ATC IAS के टेलीग्राम चैनल पे आपको हिंदी में और इंग्लिश में दोनों मीडियम्स में पीडीएफ INDIA YEAR BOOK 2020 का अवेलेबल होगा। उसको डाउनलोड कीजिए और उसको साथ में वीडियो के ओपन करके रखिए ताकि हम लोग साइमल्टेनियस पढ़ सकें। मैं उस पीडीएफ के पेजेस को ही आपको पढ़ाने वाला हूं। ये बुक बहुत बड़ी है अपने आप में, 950 करीब पेजेस की बुक है, 32 चैप्टर्स में कवर होती है। इसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, मतलब कोई भी पार्ट ऐसा नहीं होगा जो आपका रह जाएगा पढ़ने से। यहाँ सब कुछ कवर होगा। कल्चर भी आएगा तो ज्योग्राफी भी आएगी, तो पॉलिटी भी आएगी, तो इकोनॉमिक्स भी आएगी, सब कुछ कवर होगा, स्पोर्ट्स भी आएगा, हर चीज एक एक बात यहाँ पर कवर होने वाली है। ये बुक एक तरह से हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, पर ये बुक आती लेट है, एग्जाम के कुछ दिनों पहले ही आती है। UPSC के एग्जाम से तो बहुत ही नज़दीक ही दिन होते हैं, पर अपने को उससे डरने की ज़रूरत नहीं है। मैं आप सबके लिए इन वीडियोस के थ्रू इस बुक को आसान बनाने का ही काम कर रहा हूं। आपको इन वीडियोस के थ्रू शॉर्ट में कैसे 950 पेज की बुक को पूरी तरह से कवर कर लेना है और अपने एग्जाम में 100% करेक्ट क्वेश्चंस करने हैं, उसमें आपके लिए मैं मदद करूंगा। ये मेरा पहला लेक्चर है और इस लेक्चर में मैं पेज नंबर 15 लेने वाला हूं, जहां पर ह्यूमन ज्योग्राफी के डेमोग्राफी का टॉपिक हम आज स्टार्ट करेंगे। स्टूडेंट्स, हम लोग इस टॉपिक के थ्रू डेमोग्राफिक जो फीचर्स हैं इंडिया के उनको डिस्कस करेंगे और मैं आपको सेंसस के बारे में इस लेक्चर के थ्रू सारी बातें बताऊंगा। सेंसस एक तरह से, जिसको हिंदी में जनगणना बोलते हैं, किसी भी देश के लिए वहां के सोशो इकोनॉमिक पॉलिसीज बनाने और सोशल इकोनॉमिक स्ट्रक्चर को जानने का एक सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स होता है। सेंसस एक ऐसा काम है, एक ऐसा फंक्शन है किसी भी कंट्री का पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, सोशली, कि ये उस देश में केवल लोगों को गिनने का ही काम नहीं करता, बल्कि साथ ही साथ उनकी सिचुएशंस, उनकी सोसाइटी, उनकी सोशल कंडीशंस, उनकी पॉलिटिकल कंडीशंस, उनकी ज्योग्राफिकल कंडीशंस, उनकी इकोनॉमिक कंडीशंस, सभी की जानकारी उपलब्ध कराता है। सेंसस इंडिया में हर 10 साल के अंदर आयोजित होता है। 1872 ब्रिटिश पीरियड में पहली बार इंडिया में सेंसस का आयोजन हुआ था और तब से लेकर 2011 तक हम 15 सेंसस आज तक आयोजित कर चुके हैं। फिफ्टींथ CENSUS 2011 में इंडिया में हुआ था। नेक्स्ट सेंसस 2021 में अगले साल आयोजित होगा। 1872 से आज तक जो 15 सेंसस हुए हैं उनके अपने अलग-अलग मायने रहे हैं। आप पेज 15 पर आ जाइए, हम उसमें सेकंड पैराग्राफ डेमोग्राफिक बैकग्राउंड का देख रहे हैं। यहां पर 15 सेंसस के बारे में लिखा है कि it was held in two phases, दो फेजेस में ये आयोजित हुआ था। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको मार्क कीजिएगा। दो फेजेस में हुआ था, जिसमें पहला फेज हाउस लिस्टिंग और हाउसिंग सेंसस था, जो कि अप्रैल से सितंबर 2010 में हुआ था। मैं आपको एक बात बता दूं, सेंसस इस साल इंपॉर्टेंट बहुत है। उसका कारण है क्योंकि इस साल एनपीआर को लेकर CURRENT AFFAIRS में काफी सारी चर्चाएं हुई हैं। एनपीआर जिसको नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर कहते हैं, वो हाल ही में एक पॉलिटिकल मुद्दा भी बना था, इसीलिए उसको, उससे संबंधित सवालों को एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो सेंसस के किसी भी सवाल को एग्जाम में पूछने का इस बार के चांसेस बढ़ जाते हैं आने वाले एक साल के एग्जाम्स में। एनपीआर इस फेज वन में, जो कि मैंने आपको बताया कि जो फर्स्ट पार्ट है, इसका फर्स्ट फेज है, जो हाउस लिस्टिंग और हाउसिंग का सेंसस है, उसी के साथ में एनपीआर नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर को भी बनाया गया था और ये काम अप्रैल सितंबर के बीच में 2010 में ही कर लिया गया था। एनपीआर यहां पर हुआ है। पहला एनपीआर था इंडिया में जो इस साल <clears throat> इस 2010 में 2011 के सेंसस के लिए शुरू हुआ था और वो फर्स्ट फेज की गणना के अंदर शामिल किया गया था। कई लोगों को अभी तक ये जानकारी हो सकता है ना हो, तो ये अपडेट कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम के लिए कि 2011 के सेंसस की गणना में अप्रैल से सितंबर 2010 में first phase housing and housing, listing और हाउसिंग सेंसस में हमने एनपीआर किया था। इसका जो दूसरा फेज था वो पॉपुलेशन इन्यूमरेशन का था, जो कि फरवरी से में 9 से 28 तारीख को 2011 में आयोजित हुआ था और इसका एक रिवीजन राउंड भी हुआ था जो कि मार्च में 1 से 5 मार्च 2011 के बीच रहा था। आपको <clears throat> एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखनी है, अगला पॉइंट अगली लाइन ही लिखी हुई है, उसको अंडरलाइन करना आप सब लोग बहुत इंपॉर्टेंट है कि रेफरेंस डेट हमारे लिए 2011 के सेंसस की क्या थी। तो रेफरेंस डेट होती क्या है पहले तो ये जान लीजिए। रेफरेंस डेट वो डेट है जिस डेट तक के और उस डेट के उस टाइम तक के आंकड़े डेटा को हम सेंसस के लिए कंसिडर करते हैं। उसके बाद का कोई भी डेटा उस सेंसस में काउंट नहीं होता है। मींस उसके बाद कोई भी बर्थ और डेथ हुई होगी तो उनको कंसिडर हम नहीं करते। रेफरेंस डेट एक कट डेट है जिस डेट तक के हम डेटा को इंक्लूड करते हैं। 2011 सेंसस के लिए रेफरेंस डेट 1 मार्च और उसकी रात का जो 00 आवर्स थे, 0.00 आवर्स, इसका मतलब ये हुआ कि 28 फरवरी की जो रात में 12 बजी थी और उसके बाद 1 तारीख चेंज हुई थी, तो वो टाइम और डेट 1 तारीख रात को 12 बजे हमारा रेफरेंस डेट मानी जाएगी। तो 12 बजे तक के आंकड़े हमने लिए थे, 1 मार्च 2011 डेट है और इसके बाद हमने उसको शामिल नहीं करा था। हाँ, ये जरूर है कि हमने स्नो बाउंड एरियाज जहां पर बर्फ जमी रहती है, पहाड़ी इलाके हैं, वहां पर पॉपुलेशन इन्यूमरेशन, इन्यूमरेशन वो पार्ट है जो कि सेकंड फेज में, द्वितीय चरण में हुआ था, वो थोड़ा सा बाद में सितंबर 11 से 30 के बीच 2010 में इसको करा था। तो ये फर्स्ट पॉपुलेशन का था जो डेटा रिलीज हुआ 30 अप्रैल 2013 को। आपको ये ध्यान रखना है, ये डेट भी इंपॉर्टेंट डेट है कि फर्स्ट पॉपुलेशन डेटा हमने अप्रैल 2030 में जारी करा था। ठीक है, आगे देखते हैं। इसके बाद में सेकंड पैराग्राफ जो हमारा है वो है पॉपुलेशन का। पॉपुलेशन के टॉपिक में एक बात जो आपके इसमें सबसे बड़ी लाइन पहले लिखी हुई है, the population of India as on March 1 2011, 1 मार्च को हमारी पॉपुलेशन कितनी थी? 121.121 करोड़, जो कि 1210.9 मिलियंस लिखा हुआ है। इसका मतलब है 121 करोड़ लोग भारत में 1 मार्च 2011 को थे, जिसमें से 623.2 मिलियन मेल्स थे एंड 587.6 मिलियन फीमेल्स थी। इसका मतलब है करीब करीब बासठ करोड़ बत्तीस लाख लोग मेल पुरुष थे और अट्ठावन करोड़ छिहत्तर लाख लोग महिलाएं थी। India accounts for a meagre 2.4% of the world surface area. हमारा सरफेस एरिया केवल 2.4% है दुनिया का, जो कि बहुत कम है, और ये एरिया इतने सारे पॉपुलेशन को इन्यूमरेट करता है, वो बड़ी बात है। Yet it supports and sustain a whopping percentage of world population. The population which turns the 20th century was around 238.4%. तो यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नेक्स्ट पैराग्राफ का आप उसको अंडरलाइन कीजिएगा। यहां 238.4 मिलियन लोग ही थे ट्वेंटिथ सेंचुरी में, मतलब 23 करोड़ चौरासी लाख हमारी पॉपुलेशन हुआ करती थी, जो कि 2011 में बढ़कर 121 करोड़ हो गई। एक अपने आप में एक ह्यूज लीप इंडिया ने पॉपुलेशन के मामले में ली है। As recorded at each decennial census, decennial census का मतलब होता है कि सेंसस हर 10 साल में आयोजित होता है और इन एवरी 10 ईयर हम लोग ये काउंट करते हैं कि कितने लोग हमारे यहाँ एडिशन हुआ है पॉपुलेशन में।
द पॉपुलेशन डेसिनियल जो 1901 में हुआ था उसके बाद से लगातार बढ़ी ही है, ग्रोथ रेट पॉजिटिव ही रही है, बट केवल एक ईयर डिकेड का ऐसा गया है, एक डिकेड ऐसा गया है जब नेगेटिव ग्रोथ रेट हमने एक्सपीरियंस करी थी, और वो डिकेड था 1911 टू 1921। आपके यहाँ एक लाइन लिखी हुई है पीडीएफ में और आपके पास जो आप बुक होगी उस पर भी होगा कि decennial census from 1901 the population has grown steadily except for a decrease during 1911 to 21। तो एक बस ये एक पॉपुलेशन डिवाइड का डिकेड है इंडिया में 1911 से 1921। ये जनसंख्या विभाजक वर्ष बोलते हैं इसको हम, क्योंकि इससे पहले और इसके बाद हमेशा पॉपुलेशन इंक्रीज ही हुई है। ये एक डिकेड ऐसा गया है जब नेगेटिव ग्रोथ रेट हमने एक्सपीरियंस की है। ओके, नेक्स्ट पैराग्राफ हमारा है पॉपुलेशन डेंसिटी। डेंसिटी मींस कितने पॉपुलेशन एक सर्टेन पर्टिकुलर एरिया में रहती है। इसको कैलकुलेट करने के लिए पर स्क्वायर किलोमीटर को काम में लिया जाता है। पर स्क्वायर किलोमीटर में जितनी पॉपुलेशन या लोग रहते हैं उसको हम वहां की डेंसिटी के नाम से जानते हैं। इंडिया की डेंसिटी के बारे में लिखा हुआ है, it is defined as the number of persons per square kilometre. The population density of India in 2011 was 382 persons per square kilometre. इसका मतलब है 2011 में भारत में एक स्क्वायर किलोमीटर में 382 लोग रह रहे थे। और ग्रोथ रेट डिकेडल मींस 10 साल में 2001 से 2011 के बीच हमारे यहाँ ग्रोथ रेट 10 साल में 17.72 प्रतिशत 17.72% रही है। मतलब 17% लोग लगभग भारत में 10 साल के अंदर बढ़ गए हैं। The density of population increased in all states and union territories between 1991 to 2011. Means इक्यानवे से 2011 के 20 सालों के अंदर हमारे यहाँ सभी जगह पर डेंसिटी पॉपुलेशन की बढ़ी ही है। कोई भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी, राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ऐसा नहीं है जहां पर यह डेंसिटी न बढ़ी हो। बिहार इस मामले में सबसे आगे है। Bihar is the most thickly populated. Thickly का मतलब ही होता है कि डेंसिटी वहां पर ज्यादा है। तो बिहार में सबसे ज्यादा डेंसिटी है, जिसका आंकड़ा आप नेक्स्ट पेज पर देखोगे तो वो 1106 पर्सन्स पर स्क्वायर किलोमीटर है। नंबर 1 पर बिहार आता है। सेकंड नंबर पर वेस्ट बंगाल है जहां पर 1028 पर्सन्स पर स्क्वायर किलोमीटर है। एंड थर्ड नंबर पर केरला है जहां पर 860 पर्सन्स पर स्क्वायर किलोमीटर है। तो ये हमारे तीन ऑर्डर हैं, आपको ये ऑर्डर भी ध्यान रखना है और इनके नंबरिंग को भी ध्यान रखना है। UPSC या कोई भी एग्जामिनेशन कंडक्ट करने वाली बॉडी अपने यहाँ ऑर्डर वाले जब क्वेश्चन बनाती हैं तो इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकती है कि टॉप 3 स्टेट्स कौन से हैं, या उनका डिसेंडिंग ऑर्डर करेक्ट क्या है, या उनका सही नंबर मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ऐसा कुछ क्वेश्चन आ सकता है। तो आप स्टेट का नाम एज वेल एज उसका नंबर ऑफ डेंसिटी ध्यान रखिएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रह सकता है एग्जाम के लिए।
नेक्स्ट पैरा हमारा सेक्स रेशो का है। सेक्स रेशो का मतलब हमारे यहाँ पर हम कैलकुलेशन जो करते हैं वो पर थाउजेंड मेल्स पर नंबर ऑफ फीमेल्स ही किसी कंट्री का सेक्स रेशो होता है। यहां पर वही लिखा हुआ है और ये इक्वालिटी का इंडिकेटर है। पॉपुलेशन सेंसस में सारे इंडिकेटर्स जितने भी हैं उन सब में से सेक्स रेशो ही एक ऐसा इंडिकेटर है जो कि इक्वालिटी इनइक्वालिटी को इंडिकेट करने का काम करता है। सेक्स रेशो कंट्री में हमेशा इंडिया में अनफेवरेबल ही रहा है। अनफेवरेबल का मतलब होता है कि यहां पर मेल्स के कंपैरिजन में फीमेल का नंबर हमेशा कम रहा है। 1000 मेल्स पर फीमेल की संख्या कम रही है, तो ये अनफेवरेबल रहा है फीमेल के पॉइंट ऑफ व्यू से। It was 972 at the beginning of 20th century, मतलब 20वीं सदी की शुरुआत में ये 972 हुआ करता था, जो कि काफी हद तक ठीक भी है। बट uh, उसके बाद में showed continuous decline until 1941 और sex ratio 1901 and 2011 has registered a 10 point increase at a census 2011 over 20, uh, 2001. 2001 और 2011 के बीच में सेंसस में 10 पॉइंट इसमें इंक्रीज हुआ है, परंतु अभी भी भारत में महिलाओं की संख्या पुरुषों के संबंध में कम ही है। और चाइल्ड सेक्स रेशो जो 2011 में काउंट हुआ था वो पर थाउजेंड मेल्स पर 919 पर्सन्स है। ठीक है, तो ये बात हुई सेक्स रेशो की। अब इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक लेंगे लिटरेसी का। लिटरेसी का पॉइंट स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज आपको अपडेट करा देना चाहता हूं। आपकी ईयर बुक के अंदर 2011 में सेक्स रेशो कितना था वो डेटा अपडेटेड नहीं है, प्लीज उसको अपडेट कीजिएगा। 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग भारत में सेक्स रेशो 940 फीमेल्स पर थाउजेंड मेल्स था, 940, 940, 940, तो उसको आप अलग से नोट कर लीजिएगा। ये हमारा 2011 का डेटा है और 2011 का चाइल्ड सेक्स रेशो इसके अंदर 919 दिया हुआ है, जो एज ग्रुप का इसमें दे रखा है। चाइल्ड सेक्स रेशो डिक्लाइन हुआ है टू 919 पर थाउजेंड मेल, वो भी आप थोड़ा सा अपडेट कर लीजिएगा, वो अभी 914, अ, फीमेल्स पर थाउजेंड मेल्स हो गया है। अच्छा, चाइल्ड सेक्स रेशो जो है वो, अ, 0 टू 6 इयर्स के बच्चों का होता है, वो भी एक चीज आप नोट रखिएगा। 0 टू 6 इयर्स के बच्चों को चाइल्ड मान के उनका भी रेशो निकालते हैं, जिससे हमको फ्यूचर के लिए भी प्लानिंग का पता चल जाता है कि अभी कितने फीमेल बर्थ हो रहे हैं। ओके, तो ये, अ, चाइल्ड सेक्स रेशो का डेटा था। अब मैं लिटरेसी का पॉइंट ले रहा हूं, जो कि इस टॉपिक का लास्ट पॉइंट है डेमोग्राफी का। लिटरेसी का मतलब होता है कि 7 इयर्स की एज तक का कोई बच्चा या उससे ऊपर वाला, सेवन इयर्स वाला या उससे ऊपर की एज वाला, सेवन से छोटे को लिटरेसी की डेफिनेशन में काउंट हम नहीं करते हैं। यहां पर एक बात आपके इसमें पहले पैराग्राफ में लिखी हुई है कि 91 से पहले फाइव इयर्स तक और उससे छोटे के बच्चे को इलिटरेट की कैटेगरी में रखा जाता था। अब उस डेफिनेशन को चेंज कर दिया है और अब सेवन इयर्स बना दिया है। सेवन से छोटे वाले को इलिटरेट की डेफिनेशन में रखा जाता है और सेवन और सेवन से ऊपर वालों को हम लिटरेसी के लिए कंसिडर करते हैं। सात साल से ऊपर के बच्चे यदि लिख और पढ़ सकते हैं किसी भी लैंग्वेज में, अपनी भाषा में, तो उनको हम क्या मानते हैं? लिटरेट मानते हैं। यही इसकी डेफिनेशन है लिटरेसी की। आपसे डेफिनेशन भी एग्जामिनर पूछ सकता है, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखना, सात और सात साल से ऊपर का बच्चा या कोई भी व्यक्ति सात से ऊपर एज वाला यदि लिख और पढ़ सकता है किसी भी भाषा में तो वो लिटरेट माना जाएगा। भारत में अगर कोई व्यक्ति केवल पढ़ ही सकता हो, लिख ना सकता हो, तो उसको हम लिटरेट की डेफिनेशन में इंक्लूड नहीं करते हैं। ये ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहां से स्टेटमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। In the censuses prior to 91, जो अगली लाइन है वो मैं आपको बता चुका हूं, फाइव ईयर की एज को कंसिडर किया गया था। नेक्स्ट पैरा पे आ जाते हैं। 2011 के रिजल्ट्स ये रिवील करते हैं कि इंडिया में लिटरेसी जो है वो बढ़ी है, कंटिन्यूसली बढ़ रही है, और अभी लिटरेसी इंडिया में 73% है लिटरेसी रेट, 80.9% मेल्स के लिए है और 64.6% फीमेल्स लिटरेट हैं। ओवरऑल 73% आपको डेटा ध्यान रखना है कि इंडिया में लिटरेसी है। यही ऑथेंटिक सोर्स है, यही ऑथेंटिक डेटा है, इसी को ही पढ़िए, इसी को ही ध्यान रखिएगा। केरला सबसे ऊपर है। केरला में लिटरेसी इंडिया में हमेशा से ज्यादा रही है, अभी भी वही टॉप पर है 94% के साथ में। सेकेंड नंबर पर लक्षद्वीप है, जो कि केरला से बहुत एडजॉइनिंग एरिया ही है, वहां पर 91.9% पॉपुलेशन लिटरेट है। आपको याद रखने में भी आसानी होगी, केरला और लक्षद्वीप आसपास ही हैं, तो उनका दोनों का जो है लिटरेसी भी जो है बराबर सी है। बिहार लिटरेसी के मामले में लास्ट नंबर पर है, पहले भी था, 61.8% के साथ में सबसे कम लिटरेसी बिहार की है। केरला टॉप स्पॉट पर है, लिटरेसी लगातार ज़्यादा रही है। मेल लिटरेसी और फीमेल लिटरेसी वो भी दोनों केरला में ही ज़्यादा हैं। इट मींस ओवरऑल लिटरेसी भी केरला की ज़्यादा है, मेल लिटरेसी भी केरला की ज़्यादा है एंड फीमेल लिटरेसी भी केरला की ही ज़्यादा है। डेटा आपकी बुक के अंदर लिखा हुआ भी है, उसको आपको थोड़ा सा ध्यान भी रखना है। बिहार लोएस्ट लिटरेसी में है और मेल और फीमेल लिटरेसी दोनों में भी बिहार ही सबसे लोएस्ट है। इसका मतलब हुआ ओवरऑल भी केरला टॉप, मेल में भी केरला टॉप, फीमेल में भी Kerala top, overall Bihar lowest, male में भी बिहार लोएस्ट और फीमेल लिटरेसी में भी बिहार ही लोएस्ट है।
तो ये डेटाज आप प्लीज़ अपडेट कीजिएगा, इनको ध्यान रखिएगा। ये सारे डेटाज आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। डेटा आप यहीं से ही देखना, ये सबसे ऑथेंटिक सोर्स है। इस बुक ने जो भी डेटा कवर किया है वो डेटा मान्य रहेगा, इसके अलावा और किसी डेटा पे भरोसा हम नहीं कर सकते हैं। तो अभी करंटली जितने भी डेटाज हैं उनको यदि मैं नटशेल में आपके सामने एक बार प्रेजेंट करूं तो आप तुरंत एक बार मेरे साथ रिवाइज कीजिएगा। पॉपुलेशन इंडिया की जो है वो कितनी है, 121 करोड़ या 1210.9 मिलियन। मेल पॉपुलेशन 62 करोड़, अराउंड अराउंड ध्यान रख लेना, चल जाएगा काम एग्जाम में, या फिर 623 मिलियंस, और फीमेल पॉपुलेशन 58 करोड़ या 587 मिलियंस। और इंडिया में जो है टोटल डेंसिटी जो है पॉपुलेशन की वो 382 पर पर्सन स्क्वायर किलोमीटर पर स्क्वायर किलोमीटर है, एंड डिकेडल ग्रोथ रेट हमारा 17.72 परसेंटेज रहा है। ये डेटा भी ध्यान रखना है। सेक्स रेशो इंडिया में जो 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग था वो 940 फीमेल्स पर थाउजेंड मेल्स था, और जो हमारा आ, क्या बोलते हैं चाइल्ड सेक्स रेशो था उसमें भी चेंजेस आए हैं और वो डिक्लाइन हुआ है, 919 पर थाउजेंड मेल्स इसमें आपका लिखा हुआ है बुक में, उसको ही कंसिडर कीजिएगा। लिटरेसी रेट हमारे यहाँ पर 73% अराउंड अराउंड लिखा है, वो भी आपको ध्यान रखना है। मेल लिटरेसी 80.9% है और फीमेल लिटरेसी 64.6% है। ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। टॉप थ्री या टॉप टू स्टेट्स लिटरेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से केरला एंड लक्षद्वीप, और लोएस्ट लिटरेसी बिहार। ऐसे ही डेंसिटी के मामले में टॉप थ्री स्टेट्स हमारे कौन से हैं, वो हैं सबसे ऊपर Bihar, second West Bengal and third Kerala. तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंटली ध्यान रखना है। हालांकि इसके अलावा भी डेटा और भी होते हैं सेंसस के, उनको यदि आपको और ज़्यादा डिटेल में देखना है तो आप सेंसस की रिपोर्ट 2011 को भी कंसिडर कर सकते हैं, वो भी एक मीडियम रहेगा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको ये जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी, चीज़ें समझ आई होंगी। ऐसे ही बने रहिए, हम एक के बाद एक लेक्चर पे आपके साथ में जुड़े रहेंगे और आपको INDIA YEAR BOOK पूरी कवर करा देंगे। Thank you, thanks a lot.